गुड मॉर्निंग बच्चों, पिछले टर्न पर हमने हिंदी का पार्ट थर्टीन तारे इसको मैंने आपको समझाया था। इसके शब्द अर्थ और क्वेश्चन आंसर करवा दिए थे। अब हम इसकी एक्सरसाइज पर आ जाते हैं। आज हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो देखिए, गा नंबर पर दिया है, सही उत्तर पर राइट का चिन्ह लगाइए। तारे हमें सामान्यतः कब दिखाई देते हैं? तो आप अच्छे से जानते हैं, रात को दिखाई देते हैं तारे। दूसरा है आपका, ध्रुव के पिता का नाम क्या था? तो ये हमने पढ़ा था इसमें चैप्टर में, उत्तानपाद था ध्रुव के पिता का नाम। सप्तऋषि तारामंडल में कितने तारे हैं? तो आपको मालूम है सप्तऋषि तारामंडल में सात तारे हैं। सबसे बड़े तारे का रंग कैसा होता है? तो लाल रंग होता है सबसे बड़े तारे का। फिर देखिए रिक्त स्थान भरो, मैडम ये तारे क्या हैं? यह सवाल डैश ने अध्यापिका से किया, तो यहाँ क्या आएगा? नीलम आएगा। तारे छोटे इसलिए दिखते हैं क्योंकि वे हमसे बहुत डैश हैं, यानी दूर हैं। फिर देखिए राजा उत्तानपाद के पुत्र ध्रुव को भगवान ने प्रसन्न होकर डैश बना दिया, तो यहाँ क्या आएगा? ध्रुव तारा बना दिया। आकाश गंगा एक प्रकार का डैश का कारखाना है, तो किसका कारखाना है? तारों का। मोरनी का मोर, अध्यापिका का अध्यापक, राजा का रानी। यहाँ पर क्या करना है? इनका लिंग बदलना है। हाथी का हथिनी, प्रिया का प्रिय, श्रीमान का श्रीमती, पाठिका का पाठक, पिता का माता। तो आपको समझ में आ गया होगा। फिर देखिए यहाँ पर दिया है निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन लिखिए। तो एक है तो रात, एक से ज़्यादा हो जाएंगी तो रातें, एक है तो घोड़ा, एक से ज़्यादा होंगे तो घोड़े। इसी तरह से गति का गतियाँ, गुड़िया का गुड़ियाँ, चंद्रबिंदु लगेगा केवल। लता का लताएँ, कलम का कलमें, देवी का देवियाँ, सभा का सभाएँ। फिर देखिए यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जिनको आपको अपने वाक्यों में प्रयोग करना है। तो पहले हम शब्द को नोट करेंगे, फिर इस तरह एरो बनाकर उसका प्रयोग करेंगे। तो जैसे तीव्र, तारे तीव्र गति से चक्कर काटते हैं। <clears throat> दूसरा शब्द है आपका बड़ा, तो सूर्य हमें तारों से बड़ा दिखाई देता है। तो यहाँ लाइन में बीच में कहीं भी आना चाहिए, जैसे बड़ा यहाँ पर आया, तीव्र यहाँ आ गया। इसी तरह से जो शब्द आप लिख रहे हो यहाँ सामने, वो आपके वाक्य के अंदर कहीं ना कहीं आना चाहिए। तो देखिए चमकीला, जैसे कोई कोई तारा बहुत चमकीला दिखाई देता है, तो ये आ गया आपका चमकीला। फिर देखिए सफ़ेद, तो तारे लाल, पीले, नीले और सफ़ेद दिखाई देते हैं, तो यहाँ सफ़ेद आ गया आपका। फिर ज्ञानी देखिए, ऋषि मुनि ज्ञानी होते हैं, तो यहाँ पर ज्ञानी इस्तेमाल हुआ। मंद देखिए, हवा मंद गति से चल रही थी, तो यहाँ पर अपने मंद का प्रयोग कर दिया। फिर देखिए निम्नलिखित वाक्यों का काल बदल कर लिखिए, यानी यहाँ पर दिया गया जो काल है उसमें आपको चेंज करना है। जैसे आकाश में पक्षी उड़ रहे थे, इसका मतलब ये भूतकाल है, अब इसे वर्तमान में चेंज करना है, तो आकाश में पक्षी उड़ रहे हैं, ये हो जाएगा वर्तमान काल।
राम और श्याम अच्छे मित्र हैं, ये वर्तमान काल है, इसे भूतकाल में चेंज करना है तो यहाँ पर थे आ जाएगा। जैसे राम और श्याम अच्छे मित्र थे। फिर देखिए कल पूर्णिमा थी, यहाँ भूतकाल है, इसे भविष्य में बनाना है तो कल पूर्णिमा होगी। फिर देखिए इसमें अनेक नए तारे बनते रहते हैं तो ये वर्तमान है, भविष्य में चेंज करना है, इसमें अनेक नए तारे बनेंगे। राजा उत्तानपाद के पुत्र ध्रुव पर प्रसन्न होकर भगवान ने उसे ध्रुव तारा बना दिया था। तो ये भूतकाल है, इसे वर्तमान में चेंज करना है तो राजा उत्तानपाद के पुत्र ध्रुव पर प्रसन्न होकर भगवान ने उसे ध्रुव तारा बना दिया है। <clears throat> फिर देखिए, मेरे विचार से तारों को मोती बनाया गया है तो ये तो वर्तमान काल है, भविष्य में चेंज करना है। मेरे विचार से तारों को मोती बनाया जाएगा भविष्य में। फिर देखिए यहाँ पर पर्यायवाची शब्द हैं तो प्रकाश का पर्यायवाची होगा रोशनी, उजाला, अध्यापिका का पर्यायवाची होगा शिक्षिका, आचार्य, सूर्य का पर्यायवाची होगा रवि, भानु, राजा का पर्यायवाची होगा नृप, नरेश, पक्षी का पर्यायवाची होगा खग, विहग। निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। तो तारों का समूह यानी तारामंडल, सात ऋषियों का समूह यानी सप्तऋषि, जल में रहने वाला यानी जलचर, नभ में रहने वाला यानी नभचर, जो कभी ना मरे उसको क्या कहते हैं? अमर, जिसका मूल्य आंका ना जा सके तो वो होता है आपका अमूल्य। अब इसके बाद हम देखेंगे कि हमें इसमें करना क्या क्या है। तो सबसे पहले आप इसके ये रिक्त स्थान करेंगे कॉपी के अंदर, फिर इसके बाद यहाँ लिंग बदलो जो दिया है उसे करेंगे, फिर तीसरे नंबर पर यहाँ पर जो शब्द दिए हैं प्रयोग करने के लिए आप उसको करेंगे। उसके बाद में यहाँ चौथे नंबर पर ये पर्यायवाची दिया है वो करेंगे, और लास्ट वन है आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये कॉपी में करना है, बाकी सब कुछ आपको बुक में फिल करना है, केवल ये पांच चीज़ें आप कॉपी में करेंगे। अब I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.